विधानसभा चुनाव से कुछ महीने पहले BJP ने हरियाणा का सीएम फेस बदलकर जिस तरह से चुनाव जीता है, उससे BJP के साथ साथ नायब सिंह सैनी का कद भी बहुत बढ़ गया है। चुनावी नतीजों से साफ हो गया है कि BJP लगातार तीसरी बार हरियाणा में सरकार बनाएगी। एग्जिट पोल के दावों को सिरे से खारिज करते हुए BJP ने हरियाणा में हैट्रिक लगा दी है। लाडवा सीट से नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस के मेवा सिंह को सोलह वोटों से हराकर जीत हासिल की है।
सबसे पहले मैं हरियाणा प्रदेश की जनता का दो करोड़ अस्सी लाख लोगों का मैं प्रणाम करता हूँ, दिल से धन्यवाद करता हूँ कि जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की नीतियों में एक बड़ा विश्वास व्यक्त किया है। ये जीत ये हरियाणा के किसान की है, ये जीत हरियाणा के गरीब की है, ये जीत हरियाणा की महिलाओं की है और ये जीत हरियाणा के युवाओं की है।
25 जनवरी 1970 को अंबाला के मिर्जापुर माजरा गाँव में जन्मे सैनी 2014 से 2019 के बीच खट्टर सरकार में मंत्री रहे थे। नायब सिंह सैनी 2014 में नारायणगढ़ सीट से जीतकर विधानसभा पहुँचे थे। इसके बाद 2019 में उन्होंने कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट का चुनाव जीता। BJP ने ओबीसी समुदाय और गैर जाट बिरादरी पर अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए अक्टूबर 2023 में नायब सिंह सैनी को haryana BJP का अध्यक्ष बनाया था। 5 अक्टूबर को वोटिंग खत्म होने के बाद आए एग्जिट पोल में हरियाणा में BJP की हार का दावा किया गया था, लेकिन तब भी नायब सिंह सैनी ने BJP की जीत का भरोसा जताया था। विधानसभा चुनाव से कुछ महीने पहले BJP ने हरियाणा का सीएम फेस बदलकर जिस तरह से चुनाव जीता है, उससे BJP के साथ साथ नायब सिंह सैनी का कद भी बहुत बढ़ गया है। चुनावी नतीजों से साफ हो गया है कि BJP लगातार तीसरी बार हरियाणा में सरकार बनाएगी। एग्जिट पोल के दावों को सिरे से खारिज करते हुए BJP ने हरियाणा में हैट्रिक लगा दी है। लाडवा सीट से नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस के मेवा सिंह को सोलह वोटों से हराकर जीत हासिल की है।
सबसे पहले मैं हरियाणा प्रदेश की जनता का दो करोड़ अस्सी लाख लोगों का मैं प्रणाम करता हूँ, दिल से धन्यवाद करता हूँ कि जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की नीतियों में एक बड़ा विश्वास व्यक्त किया है। ये जीत ये हरियाणा के किसान की है, ये जीत हरियाणा के गरीब की है, ये जीत हरियाणा की महिलाओं की है और ये जीत हरियाणा के युवाओं की है।
25 जनवरी 1970 को अंबाला के मिर्जापुर माजरा गाँव में जन्मे सैनी 2014 से 2019 के बीच खट्टर सरकार में मंत्री रहे थे। नायब सिंह सैनी 2014 में नारायणगढ़ सीट से जीतकर विधानसभा पहुँचे थे। इसके बाद 2019 में उन्होंने कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट का चुनाव जीता। BJP ने ओबीसी समुदाय और गैर जाट बिरादरी पर अपनी पकड़ मज़बूत करने के लिए अक्टूबर 2023 में नायब सिंह सैनी को haryana BJP का अध्यक्ष बनाया था। 5 अक्टूबर को वोटिंग खत्म होने के बाद आए एग्जिट पोल में हरियाणा में BJP की हार का दावा किया गया था, लेकिन तब भी नायब सिंह सैनी ने BJP की जीत का भरोसा जताया था।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।